टीन घंटे तीन घंटों में क्या नहीं कर सकती थोड़ा सो सकते हो 20 jamae के अंदर काफी मैच खेल सकते हो काफी सारे 750 में देख सकते हो बट एक चीज एक है तुम्हें तीन घंटों के अंदर बिल्कुल भी नहीं करनी है वो है आधि पूरुँझ देखना मूवी से इन एवरी एक्सपेक्ट वी एफेक्स साउंड डायलॉग इवन स्टोरी देखो मेरा एनमे और मूवियों कंपेर करना एक पर्षेंट भी थौट नहीं था बट मेरे एक एनमे कंटेंट है और जपान की बनाई हुए एक एनमे मूवी हमारे बॉलीवड मूवी से कित करेड करोड के बजट की मूवी से बैटर है देखो रमायना दे लजेंड और प्रिंस राम जो एक्शुली में एनमे मूवी है ये जपान और इंडिया दुनों ने मिलके बनाई थी इस मूवी का डिरेटर थे योगो साको और इंडिया में से राम बहुनने इनकी हेल्प करी है मैं उन दो कंपेर करने से पहले बोल दू कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है और हमारे एनमे वाली मूवी कैसे बैटर है इस मूवी से जो भी होगा सारा फैक्ट होगा डिफरेंस का पहला पॉइंट स्टोरी देखो सबसे पहले एक बहुत सिंपल चीज तुम तीन घंट है उनका यह बॉंड बहुत सुंदर वे के अंदर हमारे अनमे मूवी पूट्रे करती है बट आदेपुरुष। आदेपुरुष की टीन में सोचा कि राम जी सिता मातिकर कैसे मिले उनका बॉंड कैसे बना राम जी को वेपन का लॉलेज कैसे हूआ यह सब को पता ही है तो काम करते हैं बहुत cheap way के अंदर इसो animate करते हैं और side कर देते हैं हाँ आधी पुरुशंदर ये scene है ही नहीं एक drawing type of sketch में दिखाया मैं शुरू में वो scene और skip कर दे सब कुछ मैं शुरू में शुक में था कि अब बै ये क्या हो रहा है अपने पाधुका दे देता है और पूरे वनवास पर नंगे पैर रहते हैं एनेमे मूवी के अंदर ये प्रॉपली दिखा रखा है पर आधी पूरुश में राम जी ने अपने पाधुका दिये और उन्हें कोई चपल मिल गई और रमायन की anime movie जो है उसके अंदरे सारे सीन इतने अच्छे वह में पूर्ट्रे करे गए हैं बट आधी पूरुष गोबर में को खुद अंदर जातना बुरा फिल हो रहा है कि मैं अपने राम जी को पर जो movie बनी है मैं उसके वारे मैं बुरा कैसे बोल सकता हूँ पर उन्होंने बना ही दनी गंदी है वो आधी पूरुष को बनाने का जो में मोडिफ था वो यह था कि जो नई जनरेशन है उनको रमायन दिखा है उनको रमायन के बारे बताया जाए एक अच्छे अनिमेशन के साथ बट तुमने अपने में करेक्टर हमारे राम जी और सीता माता उनका क्या क्या कुछ नहीं है और लक्षमन जी तो हमारे शीराम के रियल ब्रदर भी नहीं थे उन्होंने क्यों अचर्प करा फिर वन वास लक्षमन जी और राम जी यह क्या बोड़ना तुमने वो भी नहीं दिखाया आधी पूरुष अंदर ये सारे सीन और में के अन्दर हर एक सीन दिखाया गया है आगे जाके राम जी की एंट्री और लक्षमन रेखा और वी एफेक्स के नाम पर तुम यह क्या दिखा रहे हो तुमने क्या कोई फ्रीक ग्रीन स्कीन डाउन लोड़े हैं पेस्ट कर दी 600 करोड कहा लागा है तुमने आधी पूरुष में रावन्ट सीता मातों किर्नाप करके लेके जा रहा है एक बैट पर और यह बैट ना पक्खा एक किंडर गार्डन के बच्चे ले ड्रॉक अलाग है और आधी पूरुष अंदर जटायू वाला सीन जिस नई ओडियन्स के लिए आधी पूरुष बनाई है मेरा उन लोग और अगेन इसी जगा एनमी मूवी के अंदर यह बहुत अच्छे में पूर्ट्रे करा गया है कि जटायू कैसे सीता मातों को बचाने कोईश करता है रावन से रावन उनका एक पंक कार देता है और मन्ने से पहले जटायू राम जी को सौरी भी बोलता है कि मुझे माफ कर द सी और कंट्रोल वी करने में 600 करोड लगते हैं आगे जाके जो सुग्रीव और बाली वाली फाइट है वो अच्छली में हमारे एनमे मूवी के अंदर नहीं है बट आदिपुरुष में है बट इन्होंने जो वी एफेक्स दिखाया है मैं पूरी मूवी देखते हैं यह सोता था कि भाई 600 करोड कहां लगे हैं आदिपुरुष के अंदर संपाती वाला सीन में नहीं है बट हमारी एनमे मूवी इसको भी कवर करती है संपाती जटायू का भाई था जिसने बताया था वानर सेना को कि रावन यहां से वहां गया ह है लंका उस साइड है संपाती के बिना वानर सेनों को पता लगता ही नहीं कि लंका कहां पे है जाना किदर है और आदिपुरुष के जो वानर सेनों को फिर अच्छा आदिपुरुष के जो वानर सेना थी उनके पस Google Map होगा हां और जब आगे जाके हनुमान जी के अपनी प दिखाया ही नहीं जब हनुमान जी पूरे सी के उपर उड़के लंका तक जाते हैं तब उन्हें कुछ चैलेंजिस फेस करने पड़ते हैं जो एनम मुवी के अंदर दिखा रखे हैं पर आदिपुरुष के अंदर पांस सेकिंड नी लगे हनुमान जी यहां से लंका पौच पर आदिपुरुष के अंदर हनुमान जी को ऐसी पकड़ ले लिए और अनमे मुवी के अंदर प्रॉपरली दिखा रखे है कि उन्होंने अशोक वाटिका वो डिश्ट्रोइक कर रहा था इसलिए उन्हें पकड़ा गया था और आदिपुरुष के अंदर हनुमान जी को फिजिकली डैमेज किया था उसको इन्होंने क्या दिखाया है मैं समझनी पारों इसको कोई ग्लुकोस चड़ाओ पहले अनमे मुवी के अंदर प्रॉपरली दिखाया है जब हनुमान जी और रावन मिलते हैं वो इन्वारमेंट वो सिंघासन वो सब कुछ प्रॉपरली पोट्रेक करा है जिन लोगोंने अनमे मुवी देखिया उनको पता है कि हनुमान जी जो पूच में आग लगाए गई थी उसका रीजन क्या था बट आधी पूरुष के अंदर रावन बोलता है एक पूच के बिना बंदर कैसे लगएगा बस खतम और कुछ नहीं है अनमे पूच जला दो यह रीजन था और आधी पूरुष में और आख लगाई ठीक है लगानी थी बट यह क्या डायलोग है भाई हनुमान जी है मजाक नहीं है वो तुम्हें पते हैं लोगोंने हनुमान जी है क्या बुलवा है तेरे बापा कपड़ा तेरी लंका तेरे बाप के जलेगी देखो लंका जलते हुए आधी पूरुष और आधी पूरुष और दोनों में दिखाया है पर यह आधी पूरुष में जो डायलाग यूज करे गई है ना भाई बहुत गंदे है पर आधी पूरुष की टीम मुझे बात बताओ तुमने पांच भाई पांच का राम जी भी तब सबका ध्यान सीता माता के उपपार होता है और उसी पॉइंट इंदर जित लक्षमण जी को जड़ कर देता है आधी पूरुष में अजीव हरकते और इनकी आधी पूरुष और एनमे मुवी दोनों के अंदर जब हनुमान जी संजीवनी बूटी लेना जा सीन है वो काफी अच्छे दिखाए होई है आधी पूरुष ने कुछ कुछ जगा अच्छा काम करा है बट हाँ जो लोगों का रिलेशन है वो आधी पूरुष ने कंप्लीटली स्किप कर दिया है अब आते हैं कुम करन वाले सीन पे एनम मूवी के अंदर कुम करन पहले रा अधे पूरुष आधे पूरुष के अंदर कुम करन आथा है हनुमां घी को एक बार मारता है हनुमां यू दूर उड़ते हैं राम जी फिर मार देता है कुम करन को बस और ने आठ हजार से भी ज्यादा वानट से न Spanish करन करे आता यहां पर क्या मजाक बना दिया उसका भाई रामजी और रावन की जो बैटल है वो दोनों ही आधी पूरुश और हमारी एनमे मोई बड़े अच्छे विवे में दिखाती है मतलब एक्शन हमने दोनों में काफी सारा देखा दोनों के अंदर रामजी ने काफी स्ट्रगल करा जो में काफी अच्छा लागी हाँ रामजी ने काफी स्ट्रगल करता रावन को मारने में बड़ आधी पूरुश है उन्हें हगना है उन्हें पता नहीं रावन कौन शक्तियां दे दी नहीं नहीं दिन रात हवा जल उसमें मरे गनी रावन अबे कम मिली रावन को ये पावर भाई एनमे मूवी के अंदर हमारे शेर राम रावन का सर काड़ देते हैं पर रावन फिर सिर गुरो कर लेता है फिर बाद में विबीशन राम जी को बताता है कि अगर रावन को मानना है तो उनकी नाभी में अटाक करना पड़ेगा एनमे मूवी में प्रपली दिखा रखा है और ऐसे ही रावन की देथ होती है बट आदि पूरुष उसके अंदर राम जी को पहले ही पता था कि कैसे मानना है रावन को आदे पुरुष की टीम मेरा तुम लोगों ते सवाल है अगर राम जी को पहले पता था कि कैसे मानने रावन को तो विभीशना क्या काम था भाई एनिमी मूवी ने प्रपली दिखा रहा है कि विभीशना क्या रोल था वो क्यों इतना इंपोर्टन था राम जी की साइड पे ह और आदे पुरुष के अंदर तो भाईनने क्या काम कर रहा है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा करता है कोई बॉंड ही नहीं है लाइक वो बस हैं वो क्यों है क्या कर रहे है कुछ नहीं वो है एनिमी मूवी के अंदर रावन के मरने के बाद एक प्रॉपर एंडिंग दिखा गए हैं बट आदे पुरुष रावन मारा सब लोग आओ हमें पोस्ट करना है और कुछ नहीं करना है पोस्ट करो और मुझे खतम कर देंगे बस देखो एक बात तो मैं कंफर्म बोल सकता हूं जो आदे पुरुष ने दिखाय पूर रमायंड तो बिल्कुल भी नहीं है तो कि एनमी मुवी बहुत जल्दी 4K में वापस आने वाली है डायलोग की बात करो तो आधी पुरुष टीम ने किसी छपरी को पकड़ा होगा कि डायलोग लिए हमारे लिए यह हनुमान जीसे क्या बुलवा रहे हैं कि तेरे बाप का कपड़ा है तेरे बाप की लंगा जलेग म्यूजिक दोनों में काफी अच्छा लोग हो आधी पुरुष जो सौंग्स है वो काफी पसंद आ रहे हैं मुवी तो बिल्कुल पसंद यारी जो हमारी एनमे मुवी है उसके भी सौंग्स काफी अच्छे लगए मुझे ता पूरा डिफरेंस एक एनमी मुवी और एक बॉ सकते हैं तुम लोग करने वाले हैं पर हां अभी के लिए जो एनमे और मुवी का डिफरेंस है यह इतना ही था वीडियो खतंग वनने से पहले एक छोड़ी सी अनौस्मेंट मेरे डिस्कॉर्ट सेर्वर को एक साल हो चुका है और में चैनल के ऊपर 200 के और साथ में 15 के मेंब झाल